हेलो बच्चों गोड़े वीडिंग कैसे हो आप सभी उमीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे स्वस्त होंगे और बहुत ही अच्छे से पराई कर रहे होंगे प्यारे बच्चों बस 10-15 मेंट आप इस वीडियो में देखी देखी जो कोश्चन आपको पूछा जा रहा है इस सेप्टेंबर में आपको जो एक्जाम हो रहे है आपकी स्कुल में तो यह सेम हुबहु वही पेपर है जैसे कि आप देख सकते हैं तो अगर आपका एक्जाम हो गया है तो बहुत अच्छी बात है आप अंसर मिला लिजे अगर आपका एक्जाम नहीं हुआ तो इस ज़िए हो सेके तो copy कलम निकाल करें के note कर लीजे और याद कर लीजे ठीक है चले पहला question देखें पूशा गया है आपके सबक्ष में total 30 question देगा 30 में से 25 ही बनाना होता है और 25 ही बनाना पहला question महण जदरो किस नदी के किनाड़े सीथ है यह question आपको कई बार करा चुके है बंगा है राजिस्थान में अब पूशा गया कौन से हरपा अस्ताल है जो कि राजिस्थान में तो बिल्कुर आइट अंसर यहां पर आपका option C हो जाएगा second number question का यही question आपको पूशा गया यही सब बहुत आसान आसान अगला देखें question 3 1922 में महण जदरो की खुझ किस ने यह जो विसाल असनांगर का आउसेस है जहाँ पर बड़े बड़े नाने की जो रूम थे वो कहा पर थे तो प्यारे बच्चों वो आपके थे मोहन जोदरो में option आपका D यहाँ पर सही हो जाएगा यही सब question है बहुत ही आसान question है अगला देखें question number 5 सिंदु घाटी सब्यत जिसमें से सबसे पुराना व्यद जो है वह है रिग वेद option A सही हो जाएगा 6 नमर परशन का जितना भी question आपको करवाए है जो अच्छे से पर रहे होंगे वो सारा answer देदेगा अगला देखें question में आपका 7 उपनिष्दों की रशना कब हुई थी उपनिष्दों की रशना है वो हुई थी उत्तरवैदी कालब है option आपका B हापर सही हो जाएगा अगला देखें बोध गया का समद्ध किस धर्म से अब बताए बोध गया में क्या हुआ था गौतम बुद्ध को सिच्छा की पराप्ति ही हुई थी इसका मतलब बोध गया और गौतम बुद्ध कौन ह अगला देखें सलेखन किस धर्म से समद्ध है सलेखन बहुत आसान इंपोर्टेंट है और बिल्कुल इसका भी राइटन से हो जाएगा option भी जैन धर्म तो सलेखन जो है सुलेखन सलेखन जो भी बोलिए इसका जो समद्धी था प्यार बच्छों वो है जैन धर्म से अगला देखों प्यार बच्छों पर्थम बहुत संगेती पूछा गया यह बहुत संगेती को अछे से याद रखेगा पूशन आपको पूशे जाते है ठीक है तो पर्थम बहुत संगेती जो है वह हुआ था राजगरम है option C सही हो जागा 11 यह प्यार बच्छों आप लोग बटवारा हो रहा था, तो पहली बार जो हुआ था, राजगरे में हुआ था, पर्तम बोज संगीती, और अगर आपको पूछता जैन संगीती, तो जैन संगीती वो हो जाता पार्टी कुद्र, लेकिन क्या पूछा गया, पर्तम बोज संगीती आपकी राजगरे में हुई थी option आपका C सही हो जाएगा अगला दिखिए कोस्वर 12 जैन धर्म के 24 वे तिर्थगर काउन थे हम सब जानते हैं जैन धर्म के 24 वे तिर्थगर थे महावीर option आपका A यहापर सही हो जाएगा जैन धर्म के 24 वे तिर्थगर महावीर थे आपको हम 2 बार बता चुके हैं, अब देखो अगला प्रश्न, पर्थम जयन सिंगी थी, कब हुई थी, अब ये पूछा गया कब हुई, ये नहीं पूछा गया कि कहा पर हुई थी, कहा पूछ था, तब आप राइटेंसर लगा सकते थे, क्या पाथले पूद्र, लेकिन पू प्रश्न, यहाँ पर D आपका सही हो जाएगा, 14 नमर का, अगर आपको पूछा जाता प्यार बच्छो बच्पन का नाम गौतम बुद्र का, थब वहाँ पर होता वर्धमार, एश्य सुरी, सिध्धार्थ, ओके, तो यहाँ पर महाविर के बच्पन का नाम क्या था, वर्ध यह सभी का संबन बहुत धर्म से, लेकिन स्वेतामर डिगमर का संबन जयन धर्म से, सुद्ध पीटक किस धर्म का गरंथ है, तो हम सब जाते है, सुद्ध पीटक जो है, वह आपका बहुत धर्म का गरंथ है, ओप्सन यह सही हो जाएगा, सिष्टेन नमर परिश्न का, अग का राइटनसर option A हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब आप लोग दे रहे हैं, और very good बहुत बढ़ी answer आप लोगों का आ रहा है, अगला देखिए question number 18, महाविर आप question को थोड़ा ध्यान से देखिए, महाविर ने पहला उपदेश कहाँ पर दिया, यहाँ पर महाविर की बात ह question को ध्यान से परना बहुत जरूरी है, समय आपके बास बहुत है, यहाँ पर पूशा गया, महाविर के बारे में, ना कि गौतम बुद्ध के बारे में, अगर पूशा जाता है, गौतम बुद्ध ने परसम उपदेश कहाँ पर दिया, तब राइटनसर पर दिया, तो राइ अच्छे न भारत में हुआ था, तो वो सासक का नामर्च चंद्रगुम्त मौरी है, ऑप्सन C19 का बिल्कुल सही हो जाएगा, और बिल्कुल प्यारे बच्चों बिल्कुल सही जवाब है, अगला देखिए, पुस्तम आपका हो जाएगा है, आपर 20, निमलिकित में से किसे विस्नु का आउतार माना जाता है, बताएगे, विस्नु का आउतार किसे माना जाता है, तो प्यारे बचों ये माना जाता है, बुद्ध को, ठीक है, ऑप्सन आपका B सही हो जाएगा, 20 का, विल्कुल आप लोग भी सही जवाब दे रहे, गौतम बुद्ध को जो है, विस् कि वर नमर परश्णन का अगला दीखिए कुसा मर्ट 22 हर्पा से बैता कि किस अस्थल को मिर्तवों का टीला कहा जाता है हम सब जानते हैं मुह्ञन जदरों को option D आपके हाँ पर सही हो जाएंगे अगला दीखिए प्यार भचों को समर 23 हरपा से बैता का विसार लगभग कितने ग़र के किलो मेटर में था, यहां पर देखे, वर्ड यूज क्या गया गया लगभग, हम लोग जानते हैं, 12,99,660 किलो मेटर, या 606, इतना किलो मेटर में फैला हुआ था, अगर इसको हम लोग लगभग में लेंगे, तो लगभग में कितना हो जाएगा, 13,00 हो जाएगा ठीक है तो अगर लगभग कुछा जाए अल्मोस्ट अल्मोस्ट कितना था 13 लाख था तो आई तो आपका D हो जाएगा 13 लाख बहुत तरले बारा लगभग नहीं होगा देखें बारा लाख निगाना भाजार 607 मतलब सिर्फ और से 340 किलोमेटर कम था वल्ली 340 त तो लगभग में 13 लाख होगा ठीक है याद रखना तो हरपा सब्यता का विस्तार लगभग कितने लाख वर्मता 13 लाख आपका सही हो जाएगा अलेक्जंडर कनिंगम द्वारा हरपा का सर्वेक्षन किस वर्स किया गया था बताई यह आप लोगो को किलियर दिख रहा है अ अब यहां पर अमरावती का इस्तुप किस राज़म है अब यहां पर अमरावती का इस्तुप पूचा है ना कि साची का इस्तुप अगर साची का इस्तुप पूचता तब यहां पर आप मध्य पर दे सकते थे लेकिन आपको पूचा गया अमरावती का इस्तुप और बिल्कुल आप लोग पर बिल्कुल आईटिस हो जाएगा अगला देखिए को समध्ट 28 अप ध्यान से देखेगा बह जो राजगीर है प्यार बचो इसका जो समध्ध है वो है बिहार राजगीर कहां पर है बिहार मैं न एक बार जरूर भूमने जाना बहुत अच्छी जगह है राजगीर ठीक है अगला देखिए को सब वेसे मैं भी नहीं गया हूँ बस सुनाओं जाओंगा तो फिर ब्लोग बनाओंगा अगला देखिए कौन सा संपर्दाय भगवान विश्नु और उनके आवतारों के भक्ती में विश्वास करता है बताइए कौन सा संपर्दाय है जो कि भगवान विश्नु और उनके आवतारों के भक्ती में विश्वास रखता है तो हम सब जानते है विश्नु जो है वो वैशनेफ संपर्दाई से हो जाएगा ठीक है तो राई टेसर क्या हो जाएगा option A वैशनेफ संपर्दाई 29 का अगला दिखिए जो कि बिल्कुल अलगी question है जादू टोना और दैनिक अनुस्ठानों का वर्नन किस वेद में है तो जादू टोना और दैनिक अनुस्ठानों का वर्नन है यह आपका अर्थ वेद में है option आपका D यहाँ पर सही हो जाएगा 30 नमबर परश्नका ठीक है अब थोरा सा subjective भी आप लोग फटाफट से देख लिजे एक चीज आपको बताते हैं हम लोग जो है प्यार बचों हम लोग जो है 15 October से दिहां से सुनियेगा आप लोग आपको बहुत important चीज बताये जा रहे हैं जिसकी अगर बिल्कुल भी तैयारे नहीं हुए है ध्यां से सुनिये फिर subjective भी बताएंगे जिसकी अगर बिल्कुल भी तैयारे नहीं हुए तो 15 October से हम लोग करेश कूर्स लोंच करने जा रहे हैं करेश कूर्स तो अगर आप एक भी चाप्टर नहीं परे हैं तो बिल्कु बहुत ही अच्छे नमा ला सकते हैं और अपने नाम को डिश्टिक्ट आपर तक पहुंचा सकते हैं मैं इस बात का गारंटी देता हूँ और क्या परना है कैसे परना वो सारी चीज़ आपको बता चल जाएगा 15 October को जब हम लोग का करेश को स्लेंज होगा आपका live class, PDF notes, test, जिस तरह का भी वो क्या कहते हैं प्रिवेस सेर कोर्षन, पिछले सल का पोचावा कोर्षन, डस-डस, मोडल सेर, गेस कोर्षन, इस सारा चीज़ आपको दिया जाएगा इस crash course के अंतरकत में ठीक हैं जो बच्चे पहले से course जोएल हो गया है या PDF ले लिये हैं उनको किसी भी परकार का payment करनी के ज़रूरत नहीं है PDF वाले को कुछ करना परेगा बडबाद में लेकिन यह आपका शुरू होने जा रहा है 15 October को करना कुछ नहीं है बस आप क्या करिए तनू Classes आपको बस एक ही काम करके रखिये अभी कि एक एप है हम लोगों का Play Store पर जो नए बच्चे ह इस एप को जो है पले स्टोर से आप लोग डाउनलोड कर लिजेगा इस्टोल कर लिजेगा ताकि 15 अक्टबर को हम लोग सारा चीज आपको बता देंगे ठीक है वेरे गोड चलो अब थोड़ा सा सब्जेक्टिव देख लिए सब्जेक्टिव में क्या-क्या पूशा गया ह जले देखे कोशल कितना आसान पूशा गया है सारा लगवग प्रहते हैं कि नहीं बिल्कुल प्रहते के नहीं प्यारे बचो सर सिलेबस कंप्लिट हो जाएगा दिलनशी हो जाएगा डोट वड़ी चले अब देखिए अगला पूशा गया हरपा से बैता कि किन ही चार पर्म क्षिछों पाइद कर्णा चिवारा करते हैं। आईू का पता करते हैं आईू का पता करते हैं। पित्मेने कमें सरक जो है वो पक्की इटो का बनाया हुआ था, हम सब जानते हैं, दो विश्यस्ता पूचा, तो सरक जो है वो पक्की इटो का बना था, सरक जो है बिलकुल समकोन पर बना हुआ था, सरक के दोनों कि राने नाला बना हुआ था, यह सभी क्या उसकी विश्यस्ता है, ओके, अग सकते हैं जैसे बहुत ही आसान कोश्चन है इस तुप के बारे में आप आराम से लिख सकते हैं लिंगाय संपरदाई के बारे में आप आराम से लिख सकते हैं जैन धर्म के दो योगदान लिखें आराम से हीनियान और महायान में दो अंतर लिखें बहुत ही हीनियान जो वर्ग है आप लोग एक बार देख लेना यह सारा question का अंसर आपसे आराम से बन जाएगा यही question आपको पूशा जाएगा ठीक है thank you so much प्यारे बच्चों उमीद करते हैं आपको आज का करिएगा जो जो दोस्त आपके इस class को मिस कर गए ओके पिलीज आप लोग शेयर करिएगा क्योंकि उनका भी तैयार अच्छे से हो जाए और वह भी पास कर जाए बहुत आसान question पूशा जा रहा है